चम्मू कश्मीर में बढ़ती आतंकी गतिविदियों के बाद सुरक्षा बलों का सर्च ओप्रेशन जारी है कोपवाड़ा में मुठ भेड़ के दौरान सुरक्षा बलों ने दो आतंकेयों को देर कर दिया इंकाउंटर नौर्थ कश्मीर के कुपवाड़ा के केरन सेक्टर के नस्दीक LOC के पास हुआ था वहीं अब कुपवाड़ा में मारे गए आतंकियों के पास से एक स्टेयर AUG राइफल भी मिली है आतंकियों के पास इस राइफल के होने का दावा जुलाई 2020 से ही किया जा रहा है आशंका है कि इन दोनों आतंकि जहशे मुहम्मद के PAFF दस्ते के सदस्य हो सकते है क्या है स्टेयर AUG राइफल की खासियत इसके चैंबर में 5.56 x 45 mm का कार्थूस इस्तमाल होता है इस राइफल की मारक शम्ता भी काफी एडवांस है इस राइफल को आसानी से कैरी किया जा सकता है टिगर पूरा दवाया जाये तो आटोमेटिक फारिंग शुरू हो जाती है इसमें 9, 30 और 42 राउंड एक साथ फायर किये जा सकते हैं साल 1960 के दशक में स्टेयर डेलमर पुच की ओर से डिजाइन किया गया था अब इसे स्टेयर आम्स GMBH & कंपनी केजी बना रही है इस हतियार को दुनिया के चुनिन्दा खतरनाक राइफलों में शुमार किया जाता है इसे दुनिया के काफी देशों में सेना और पुलिस इस्तमाल कर रहे हैं साल 1977 में ऑस्ट्रियाई सेना ने इसका STG-77 वर्जन अपनाया था तब इस राइफल में STG-58 आटमेटिक राइफल को रिप्लेस किया था कुछ दिनों से इसे सर्विस राइफल के रूप में उप्योग किया जाता है पहले बरामद हुई ऐसी राइफल सूतरों का दावा किया जाता है कि घाटी में उस्ट्रिया नेरमित राइफल की ये पहली बरामद गी है दावा है कि अफगानिस्तान में नाटो देशों की सेना इसका इसनमाल करती थी इसके साथ ही मारे गए विदेशी आतंक्यों के पास पाकिस्तानी पहचान पत्र भी मिला है देशतगर्दों ने इन राइफलों के साथ युद्ध जैसा गोला बारूत का जखीरा मिला है